हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे किचन में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ काले चने से बनी हुई बहुत ही हेल्दी breakfast की रेसिपी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको पसंद आएगा। आप इसे छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। तो चलिए फिर बनाते हैं। ये देखिए, हमने यहाँ पे आधी कटोरी काला चना ले लिया है, जिसे रात भर के लिए भिगो लिया था। तो सबसे पहले हम इसे मिक्सर में डालेंगे। साथ में हम दो लहसुन की कलियाँ डालेंगे, दो हरी मिर्च और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसका स्मूथ सा पेस्ट तैयार करेंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पे इसका पेस्ट तैयार कर लिया। अब हम थोड़ा सा मिक्सर में पानी डाल के मिक्सर को धो के इसमें डालेंगे, क्योंकि मिक्सर में बहुत सारा बच जाता है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। तो इसे अच्छे से मिक्स करें। अब हम इसमें आधी चम्मच हल्दी डालेंगे, आधी चम्मच जीरा, स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच अमचूर पाउडर या फिर चाट मसाला और साथ में आधी चम्मच चिली फ्लेक्स। आप इसमें और भी मसाला ऐड कर सकते हैं और इसे हम मिक्स करेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करें। ये देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, एक बारीक कटी हुई टमाटर और थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती। इसमें और भी सब्जी ऐड किया जा सकता है, तो अपने हिसाब से आप और भी सब्जी ऐड कर सकते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स करना है। तो बस इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। अब हम गैस को ऑन करेंगे और तवा चढ़ाएंगे। जब तवा गर्म हो जाए तो एक चम्मच घी या फिर बटर। अब हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच बैटर को डालेंगे। तो बैटर को डालते टाइम पहले इसे अच्छे से मिला लें और फिर इसे अच्छे से चारों साइड से इसे चीले के आकार से फैला लें।
तो इसे ना ज़्यादा मोटा रखना है, ना ज़्यादा पतला रखना है। तो इसे अच्छे से फैलाने के बाद फिर हम इसे ढक देंगे ताकि ये दोनों साइड से अच्छे से सिक जाए। तो इसे पलटने में जल्दबाजी ना करें। जब ये लगे कि नीचे से ये सिक चुका है, देख सकते हैं नीचे से इसका कलर चेंज हो गया, तो इसका मतलब एक साइड से ये पक गया है। तो अब हम धीरे धीरे से इसे पलटाएंगे। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ गया। अब दूसरी साइड से हम भी फिर से इसे दो मिनट तक पकाना है। तो बस ये दोनों साइड से अच्छे से पक चुका है। तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और सेम फिर मैं हम उसी तरह से बनाएंगे। एक से डेढ़ चम्मच बैटर को डालें और इसे दोनों साइड से हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लें, पका लें। तो बस ये हेल्दी breakfast बनके तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली रेसिपी के।